Kavita Totla, lecturer in Hindi, government of Rajasthan. सभी को Radhe Radhe, Hare Krishna. RPSC exam first grade या सेकंड ग्रेड या रीट की परीक्षा जो भी विद्यार्थी दे रहे हैं, उन सभी का मेरे यूट्यूब चैनल कविता माहेश्वरी पर हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत। कल मैंने आप सभी को एक बहुत ही महत्वपूर्ण पीडीएफ भेजी है टेलीग्राम चैनल पे और उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को प्राप्त हो गई होगी और आपने प्रिंट आउट निकाल लिया या फिर लिख लिया, जैसा भी आपके पास समय है जो आपको उचित लगे। फर्स्ट ग्रेड में हिंदी वालों के लिए जनसंचार करके एक टॉपिक आता है, उसी जनसंचार की पूरी तैंतालीस पेज की एक पीडीएफ मैंने कल आपको पहले यूट्यूब पर बताया उसे और उसके बाद मेरे टेलीग्राम चैनल पर मैंने उस पीडीएफ को आपको शेयर किया है। और पहली बार अगर मुझे सुन रहे हैं तो जानकारी के लिए मैं बता दूं कि कविता माहेश्वरी मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है। यदि आप हिंदी से आरपीएससी एग्ज़ाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं, क्योंकि मैंने आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड को दूसरी अटैम्प्ट में ही क्लियर कर लिया था और दूसरे अटैम्प्ट में क्लियर करने का जो सबसे महत्वपूर्ण स्रोत मेरे लिए रहा वो यही मेरे नोट्स रहे जो कि आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। इन्हीं नोट्स के माध्यम से मैंने अपनी तैयारी को बहुत ही मजबूती दी और उसके बाद मैंने दूसरे अटैम्प्ट में ही फर्स्ट ग्रेड में सफलता हासिल की और यही मेरे नोट्स मैं यूट्यूब पे पढ़ाती हूँ और उसके बाद आप सभी विद्यार्थियों के लिए टेलीग्राम चैनल पर पोस्ट करती हूँ। निःशुल्क है, कोई भी कॉस्ट नहीं है, एक पैसे का भी कोई भी शुल्क नहीं है। आप यहाँ मुझसे पढ़िए और टेलीग्राम चैनल से इसे आप जाकर प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, लिख सकते हैं, जैसा आपको उचित लगे वैसा। टेलीग्राम चैनल का नाम बहुत सारे विद्यार्थियों को नहीं मिल रहा। कल भी मैंने जो पीडीएफ भेजी है जनसंचार की, तो बहुत सारे कमेंट्स मुझे ऐसे मिले कि मैम आपके, आपका लिंक भेजिए, आपका टेलीग्राम चैनल नहीं मिल रहा। तो मैंने कल के वीडियो को शायद आपने ध्यान से नहीं सुना, मैंने उस वीडियो में ही बता दिया था कि मेरे चैनल का नाम है हिंदी के रंग कविता तोतला के संग, और मैंने कल सबसे पहले यही बताया था कि आपको मेरे चैनल का नाम टेलीग्राम पर हिंदी में ही सर्च करना होगा, हिंदी टाइपिंग आपको करनी होगी, तभी आपको मेरा चैनल मिल पाएगा। क्योंकि अगर आप इंग्लिश टाइपिंग करते हैं तो फिर चैनल आपको शो नहीं होगा। हिंदी में ही लिखिए हिंदी के रंग कविता तोतला के संग, और ढाई हज़ार के करीब स्टूडेंट्स वहाँ पर जुड़े हैं और आप जाकर उसे ज्वाइन कीजिए। वहाँ पे आपको हिंदी साहित्य के इतिहास की, यानी जो छियालीस पार्ट में जो वीडियो मैंने यूट्यूब पे कराए हुए हैं बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके, वो मैंने संपूर्ण हिंदी साहित्य का इतिहास भी वहाँ शेयर किया हुआ है। और आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में जीके में एक महत्वपूर्ण सब्जेक्ट आता है शैक्षिक प्रबंधन, तिरासी पेज की वो एक पीडीएफ है जो कि मेरे स्वरचित नोट्स है, यानी यूँ कह सकते हैं कि मैंने खुद से उनको अलग-अलग जगह से अलग-अलग सोर्सेज से लेकर उन्हें बनाया। वो पीडीएफ भी आपको शैक्षिक प्रबंधन के नाम से मेरे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगी। और आज मैं आपको काव्य शास्त्र की पीडीएफ सेंड करने वाली हूँ। काव्य शास्त्र में अलंकार, छंद, ये तो मैंने करवा ही दिए थे। अलंकार हो चुका है, छंद हो चुका है और शब्द शक्ति, ये तीन चीज़ें मैं करवा चुकी हूँ और बहुत अच्छे से एक्सप्लेन करके मैंने पहले यूट्यूब के, यूट्यूब पे पढ़ाया, फिर मैंने शब्द शक्ति, छंद और अलंकार, इनको मैंने इनकी पीडीएफ टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर दी थी। पर अभी जैसा कि जो पहले से जुड़े हैं उन्हें तो पता ही है कि अभी समय की बहुत कमी है, तो मैं स्टूडेंट्स को मैटर प्रोवाइड करवा रही हूँ ताकि वो अपने लेवल पे तैयारी करें। और उसके बाद भी यदि उन्हें लगता है कि समझने में दिक्कत आ रही है या कोई और समस्या है तो फिर इन्हीं क्लासों को वापस से यूट्यूब पे कंटिन्यू करेंगे, पर अभी कंटिन्यू नहीं हो पाएगी। तो मैं एक साथ सारी पीडीएफ, सारा मैटर आपके पास भेज रही हूँ। तो अगला जो हमारे काव्य शास्त्र के टॉपिक्स रह गए थे, जैसे रस है, काव्य गुण, काव्य दोष, काव्य रीतियाँ, यानी ये सेकंड ग्रेड में भी काम आएंगी, फर्स्ट ग्रेड में भी काम आएंगी। रस टॉपिक सेकंड ग्रेड में भी है, काव्य रीतियाँ सेकंड ग्रेड में है, काव्य गुण सेकंड ग्रेड में और काव्य दोष भी सेकंड ग्रेड में, और फर्स्ट ग्रेड में भी समान रूप से ये पूछे जाते हैं। तो मैं आप सभी को अभी ये पीडीएफ शेयर कर रही हूँ। ये पहला टॉपिक आपका रस है और उसके बाद पूरा रस का पूरा जितना भी है, रसों की संख्या हो गई, रसों की संख्या के बाद रस के अवयव पढ़ेंगे आप इसमें, रस के अवयव के बाद इनके जो भाव है वो भाव पढ़ेंगे, फिर इसके बाद आगे चलेंगे तो अल इनके भावों के भी जो अलग-अलग प्रकार है वो आप देखेंगे। उसके बाद आएगा आपका अलग, यानी टोटल जो हमने ऐसे तो नौ रस होते हैं हमारे इसमें, लेकिन उनके भी भाव अलग-अलग होते हैं। तो रस को एक तरह से पूरा डिफाइन किया है, अच्छी प्रकार से इन नोट्स में समझाया गया है। अगर आप इन्हें पढ़ेंगे तो आपको कहीं से कुछ और पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। और हिंदी साहित्य के इतिहास में जो मैंने आपको संपूर्ण साहित्य की पीडीएफ भेज रखी है, उसको मैंने यूट्यूब पर एक्सप्लेन करके भी अच्छे से समझाया हुआ है। प्लस मैंने ये भी बताया हुआ है कि प्रश्न की प्रकृति कैसी होगी और आपको उसके अलावा क्या-क्या पढ़ना है। तो इसके लिए आपको मेरी प्लेलिस्ट में जाना होगा और वहाँ पर आपको जो मेरे वीडियोज़ हैं उनमें हर वीडियो में मैं शॉर्ट ट्रिक्स और छोटी-छोटी जानकारियाँ देती रहती हूँ कि किस प्रकार से मैंने फर्स्ट ग्रेड में तैयारी की थी और किस प्रकार से मैंने एक रणनीति बनाई थी, ये सारी चीज़ें भी मेरे हर वीडियो में कहीं ना कहीं आपको सुनने को ज़रूर मिलेगी। तो प्लेलिस्ट को ज़रूर चेक कीजिए क्योंकि पूरा हिंदी भरा पड़ा है अगर आप ढंग से देखेंगे तो। रस काफ़ी लंबा चैप्टर है और बहुत शांति से आपको पढ़ना है क्योंकि सत्रह पेज में तो केवल आपका रस टॉपिक ही आ रहा है, अपने आप में बहुत बड़ा है। धैर्य बनाए रखिए, शांति से आपको पढ़ना है। इसके बाद दूसरा टॉपिक आता है आपका काव्य रीति। रीतियाँ कितनी होती है? तीन होती है, वैदर्भी, गौड़ी और पांचाली रीति होती है। क्या क्या संबंध है, कैसे इसका वैदर्भी रीति को पढ़ना है, उसके बाद गौड़ी रीति और उसके बाद आएगी आपकी पांचाली रीति। अब आगे देखिए काव्य दोष। ये है काव्य दोष कौन कौन से हैं। ये वो नोट्स हैं जो आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं। मैंने अभी कक्षा बारह में मेरे विद्यार्थियों को काव्यशास्त्र पढ़ाया था, तो मैंने उसी हिसाब से उन्हें पढ़ाया कि आगे जाकर यदि वे भी कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं तो उनको काव्यशास्त्र में कहीं भी कोई प्रॉब्लम ना हो। उसी आधार पर मैंने उन्हें एक अलग से नोटबुक बनवाई और पूरा काव्यशास्त्र, ये जो मैटर आपको दिख रहा है, मैंने उसी तरीके से उन स्टूडेंट्स को पढ़ाया ताकि मेरी स्कूल से निकलने के बाद जब वो कंपटीशन के फील्ड में उतरे तो काव्यशास्त्र के लिए उन्हें कहीं दिक्कत ना हो। और पॉइंट टू पॉइंट इसमें सब कुछ लिखा है। तो ये मेरे ही, मेरी एक स्टूडेंट है, उन्होंने लिखा है और मैंने इसी प्रकार से अपने विद्यार्थियों को भी पढ़ाया और यही एक भाव था, उनके भी काम आए और दिमाग में कहीं ये सोच थी कि बाद में मैं आप लोगों के साथ इन्हें शेयर कर सकूं, तो एक स्ट्रॉन्ग मैटर एक जगह इकट्ठा करने की कोशिश की, क्योंकि मेरे खुद के जो नोट्स है जो मैंने लिखा था तो उनमें भी कहीं कुछ ना कुछ मेरे को लगा था कि शायद कुछ कमी है, तो उन सारी कमियों को मैंने यहाँ पर पूरा किया और इनमें एक सार गर्भित पूरा एक मैटर तैयार करने की कोशिश की है। और इनसे बाहर मुझे नहीं लगता कि आपको अलंकार पारिजात में भी कुछ मिलेगा, जो बुक मैं रिकमेंड करती हूँ कि आपको नरोत्तम दास स्वामी की अलंकार पारिजात पढ़नी है, जैसा कि मैंने मेरे वीडियोज़ में आपको बताया हुआ है, तो आप नरोत्तम दास स्वामी को भी पढ़ लीजिएगा और आप इनको भी पढ़िएगा, आपको कहीं कोई अंतर नज़र नहीं आएगा, उससे ज़्यादा ही आपको इनमें मिलेगा। काव्य दोष है, काव्य दोष, शब्द दोष है ना, अर्थ दोष अलग अलग प्रकार के, और ये भी कितने प्रकार के होते हैं, शब्द दोष कितने प्रकार के होते हैं, कैसे है, क्या है। और इसके बाद इनकी अलग से डिटेल की अक्रमत्व दोष है तो उसका उदाहरण क्या है, किस प्रकार का होता है, किसे कहते हैं अक्रमत्व दोष, अप्रतीतत्व दोष क्या होता है, किसे कहा जाता है। तो सबकी परिभाषा और सबके उदाहरण अलग अलग है। ग्राम्यत्व दोष, श्रुति कटुत्व दोष यानी जो कानों को सुनने में कड़वा लगे, दुष्क्रमत्व दोष यानी जो क्रमशास्त्र या लोक की दृष्टि से दूषित हो। अब आता है आपका एक टॉपिक काव्य गुण, यानी जो रीतियां हैं उनका संबंध गुण से है। यदि आप रीतियां पढ़ते हैं तो फिर उनको गुण से कनेक्ट करके पढ़िए, और यदि आप गुण पढ़ते हैं तो रीतियों को कनेक्ट करके पढ़िए। क्यों पढ़िए? क्योंकि वैदर्भी, गौड़ी, पांचाली इन तीनों का संबंध माधुर्य, प्रसाद और ओज गुण से है। ओज का गौड़ी से है और माधुर्य का वैदर्भी से है और पांचाली का इधर आपके जो आता है प्रसाद गुण, इसका पांचाली से है। तो फिर आपको ये कनेक्टिविटी बढ़ा के ही पढ़नी है, दोनों को कनेक्ट करके ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगा। और फिर भी अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो मैंने बुक बताई हुई है अलंकार पारिजात, उसे आप ज़रूर देखिए। तो ये काव्य शास्त्र के जो बचे हुए आपके टॉपिक्स थे उनको मैंने कंप्लीट करा दिया। यानी हिंदी साहित्य का इतिहास इस चैनल के माध्यम से आपको टेलीग्राम पर पूरा मिल चुका है, काव्यशास्त्र इस चैनल के माध्यम से आपको पूरा मिल चुका है, जनसंचार पूरा मिल चुका है। और अब रही और एक चीज़ और है कि जैसा कि मैंने शैक्षिक प्रबंधन के आपको भेज दिए थे, अब बारी आती है संविधान के नोट्स और आपके जो पंद्रह प्रश्न आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड में राजस्थान हिस्ट्री और इंडियन हिस्ट्री के आते हैं। तो अब मेरी अगली कोशिश यही है कि मैं उन नोट्स को भी आप तक पहुंचा सकूं। हो सकता है थोड़ा सा गैप आ जाए बीच में, पर मेरी पूरी कोशिश है कि जीके के नोट्स भी जो मैंने जितनी मेरी आ, मतलब वो था कि मुझे लगा कि यहाँ यहाँ से इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं और वहाँ से मुझे उनको उठाकर और मैंने लिए पॉइंटों के तौर पर, तो वो मैं भेजूँगी। पर मैं ये नहीं कहूँगी कि जीके में आप सिर्फ मेरे उन्हीं नोट्स पर डिपेंड हो जाएं, क्योंकि जीके अपने आप में अथाह महासागर है, उसमें आप किसी भी एक पर टिक कर नहीं रह सकते। ठीक है, हिंदी में मैं पूरा दावे से कह सकती हूँ कि हिंदी का आप, आपका अगर आप मुझसे पढ़ रहे हैं, मेरे चैनल से जुड़े हैं और टेलीग्राम से जुड़े हैं, तो हिंदी सब्जेक्ट में आपको कुछ भी एक्स्ट्रा करने की ज़रूरत नहीं है। बस जितना मैंने बताया उतना उतना भी आप कर लोगे तो आप आराम से 150 क्वेश्चन में 140 तक पहुंच जाओगे, ये मैं गारंटी आपको दे सकती हूँ। पर जीके का मैं इसीलिए नहीं कहती, चाहे कोई भी सोर्सेज हो, चाहे आप किसी ऐप से भी पढ़ रहे हो, चाहे यहाँ मैं मेरे नोट्स आपको प्रोवाइड करवा रही हूँ, पर जीके आपको अपने लेवल पे फिर भी कोशिश करते ही रहना पड़ेगा, क्योंकि जीके जीके होता है, ये आप भी जानते हैं। दूसरी चीज़ ये कि एक सवाल सबके अंदर चलता है कि हम पढ़ते तो बहुत हैं लेकिन कॉन्फिडेंस हमारे अंदर नहीं आ रहा है। हर पल ये लगता है कि हम भूलते जा रहे हैं, या हर पल ये लगता है कि हमें तो कुछ याद ही नहीं है। तो उस कॉन्फिडेंस को कैसे लाना है, वो कॉन्फिडेंस कब आएगा, आप कब से वेट कर रहे हैं?
कि है ना, हमें इतना लंबा टाइम हो गया, किसी को साल भर हो गया, किसी को आठ महीने हो गए, किसी को डेढ़ साल हो गया, किसी को दो साल हो गए, लेकिन कॉन्फिडेंस नहीं आया कि परीक्षा में बैठने लायक भी हम हैं। ये कॉन्फिडेंस आपको कब आएगा? तो ये कॉन्फिडेंस आपको ज़रूर आएगा, उसकी भी एक विधि है। और अगर ये विधि आपको जाननी है कि हाँ मैम ये कॉन्फिडेंस हमें कब आएगा, तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर मैसेज कीजिए, मैं वो टेक्निक आपको बताऊंगी। क्यों? क्योंकि एग्ज़ाम के एक महीने पहले तक मेरे साथ भी यही था कि मैंने पढ़ सब कुछ लिया था, पिछले दो सालों से मैं तैयारी कर रही थी, लेकिन मेरे अंदर वो कॉन्फिडेंस नहीं था। मुझे हर पल ये लगता था कि परीक्षा में बैठने लायक स्थिति भी शायद मेरी नहीं है, जबकि रिवीजन तीन तीन चार चार पाँच पाँच बार हो चुका, लेकिन फिर भी नहीं समझ आ रहा कि अब याद नहीं है, या फिर प्रश्न को पढ़ते ही सोचने की ज़रूरत पड़ रही थी। ऐसा नहीं लग रहा था कि प्रश्न पढ़ते ही खटाक से आंसर आ जाए, जबकि चार चार पाँच पाँच बार कोर्स कर लिया, लेकिन फिर भी स्थिति दयनीय है, फिर भी नहीं पता चल रहा, फिर भी सोचना पड़ रहा है कि हाँ ये कहीं पढ़ा हुआ है, हाँ कहीं पढ़ा तो है, अब कहाँ पढ़ा है लेकिन इसका फैक्ट आंसर क्या है ये नहीं निकाल पा रही थी। लेकिन एग्ज़ाम के एक महीने पहले कहते हैं ना कि ईश्वर ही कोई ना कोई माध्यम हमारे लिए भेजता है हमें सही राह दिखाने के लिए, तो वही एक माध्यम मेरे जीवन में भी आया। और बस फ़र्क इतना है कि मैंने उस माध्यम से जो भी जानकारी मिली उसको बराबर फॉलो किया, उस नक्शे कदम पर चली और आज आप सभी के सामने हूँ कि जिस मैटर को पढ़ के और जिस रणनीति से चली और जिस तरीके से मुझे जो बताया उसको फॉलो किया और आज उन्हीं नोट्स को मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो अब तक तो जितनी भी सामग्री थी वो सब कुछ मैं आपको दे चुकी हूँ। अब मेरे पास शायद और कुछ बचा नहीं है हिंदी में, लेकिन अब बारी ये है कि अब मुझे वो देना है आपको जो आपकी परीक्षा की एक महत्वपूर्ण कड़ी है। और मैं इसी के इंतज़ार में थी कि जिस दिन मैं हिंदी से रिलेटेड जितने भी मेरे पास नोट्स हैं, जो भी स्ट्रॉन्ग मैटर है, मैं आप सभी तक वो पहुंचा दूं। उसके बाद मैं वो तरीका भी आपको बताऊं जिस तरीके पर कुछ ही विद्यार्थी चल पाएंगे। और ये बात मैं आज फिर कहूँगी कि मैं बताऊंगी उस तरीके को और हज़ारों विद्यार्थी सुनेंगे भी सही, ये भी मुझे पता है, है ना, सभी सुनेंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं कि उस पर चलने वाले कुछ ही विद्यार्थी होंगे और वो जो कुछ विद्यार्थी होंगे ना, सेलेक्ट भी वही होंगे। ये मैं बहुत अच्छे से जानती हूँ, क्योंकि जब हम किसी चीज़ पर चलते हैं ना, तो हम चलते जितना तेज़ है, जितना तेज़ गति से हम चल रहे हैं, लेकिन हम रुक उतना ही जल्दी जाते हैं। और ये आप सबको समझ आ रहा होगा मैंने बहुत सारी रणनीतियाँ बना के भेजी है, बहुत सारी, लेकिन आप खुद जानते हो कि आप कितने दिन उस पर चल पाए हो। लेकिन एक चीज़ कि नोट्स सारे भेज चुकी हूँ, सारा टारगेट मेरा कंप्लीट हो गया, अब कुछ चीज़ें और बची है जो मुझे आपके पास भेजनी है, वो मैं ज़रूर भेजूँगी। जो जीके के कुछ टॉपिक्स है, कुछ चीज़ें हैं, वो मैं आपको दूंगी, और हिंदी में भी और छोटे-छोटे टिप्स है वो मैं आपको बताऊंगी। लेकिन अब सबसे ज़बरदस्त जो चीज़ है जो मैंने एग्ज़ाम के एक महीने पहले मुझे मिली मेरे गुरु से, और उसी को मैंने एक महीने तक अपने आप में धैर्य धारण करके और उसको फॉलो किया। और सच बता रही हूँ कि उस रणनीति पर जो मैं एक महीना चली हूँ, अपने आप को बांध कर, रोक कर, अपने भावों को एक जगह समेट कर, आज ये उसी का परिणाम है कि मैंने दूसरे प्रयास में ही आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड जैसी एक सीट ले ली। नहीं तो शायद प्रथम प्रयास में तो मुझे ये लगा था कि मैं इस पेपर को देने लायक ही नहीं हूँ और मैं इस सिलेबस को समझने लायक ही नहीं हूँ। ना तो ये सिलेबस मेरे समझ का है, ना ही ये एग्ज़ाम मेरे समझ का है। जब पहली बार मैंने 2015 का एग्ज़ाम दिया तो एग्ज़ाम देने के बाद मैं ये तय कर चुकी थी कि अब दोबारा जीवन में मैं कभी भी आरपीएससी फर्स्ट ग्रेड नहीं दूंगी, क्योंकि फर्स्ट ग्रेड मेरे बस का सौदा तो है ही नहीं, मैं बस सेकंड ग्रेड ही दूंगी। ये मानस बना चुकी थी मैं। और 2018 में जब वैकेंसी आई तो मैंने सेकंड ग्रेड और सेकंड ग्रेड पे ही ट्राई किया, फर्स्ट ग्रेड से डर बैठा हुआ था। लेकिन उसके बाद जब फर्स्ट ग्रेड का एग्ज़ाम तो देना ही है, फॉर्म तो भरा ही था, तो फर्स्ट ग्रेड की तैयारी लगी और 10 महीने तक कंटिन्यू मैंने फर्स्ट ग्रेड की तैयारी अपनी जी जान से करी, क्योंकि मुझे 10 महीने ही मिले थे सेकंड ग्रेड के एग्ज़ाम के बाद से लेकर फर्स्ट ग्रेड तक। और उन 10 महीनों में भी 9 महीने तक मैंने जितना भी मैटर था वो चार चार पाँच पाँच बार पढ़ लिया था, सारा रिवीजन पे रिवीजन, रिवीजन पे रिवीजन कर लिया। लेकिन उसके बाद भी मुझे यही लगता था मुझे कुछ भी नहीं आता, मुझे कुछ भी नहीं याद है। सब कुछ पढ़ने के बाद भी स्थिति बड़ी दयनीय थी। लेकिन ऊपर वाला जब आपके साथ होता है तो फिर आगे से आगे रास्ते बनते जाते हैं। हमें रास्ते बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, हमें सिर्फ जिद और जुनून हमारे अंदर सिर्फ होनी चाहिए, ज़िद और जुनून, और राहें बनाता है ऊपर वाला। और उसके बाद एक महीना पहले ठीक मुझे एक ऐसी चीज़ मिली कि आज भी मैं कोटि कोटि धन्यवाद करती हूँ, कोटि कोटि नमन है उन गुरु को और उन व्यक्तित्व को जिन्होंने मुझे इस राह पे चलाया। और एक महीने तक मैं खुद को भी इस चीज़ में ये मानती हूँ कि मैं पेशेंस बना के और एक महीने तक मैंने उसे फॉलो किया और मैं चल गई, है ना, बिना किसी संकोच के, बिना कुछ सोचे। तो आज मैं आप सभी के सामने हूँ व्याख्याता के रूप में। तो अब बारी है, सारे नोट्स आपको दे चुकी हूँ, सारा कंटेंट आपके पास है, सब कुछ आपको मिल गया। कुछ चीज़ें और हैं जो मुझे भेजनी है।
सारा पीडीएफ में भेज रही हूँ, लेकिन उसके बाद भी यदि दिक्कत है तो देखिए आप ज़रूर बताइए, हम ये क्लासें दोबारा कंटिन्यू कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। आप अगर ये सोचते हैं कि मैं सारा मैटर भेज रही हूँ और हमारे पास तो इकट्ठा हो रहा है और हम सब कुछ कर लेंगे, तो आप गलत फहमी में हैं, क्योंकि दिक्कतें तो स्वाभाविक है, आनी ही आनी है। तो जहाँ भी दिक्कत आए यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में या टेलीग्राम चैनल पर कहिए कि ये टॉपिक समझ में नहीं आया, आप इसे प्लीज़ यूट्यूब पर पढ़ा दीजिए, मैं आपके लिए क्लास लेके आऊँगी, क्लास लगाऊँगी। लेकिन आप कहेंगे जब, बाकी मुझे भी क्या पड़ी है, मैंने तो भेज दिया सारा, अब पढ़ना और ना पढ़ना आपके हाथ में है, और समझ में आया नहीं आया ये तो आप ही बताएंगे, मुझे तो पता चलेगा नहीं। दूसरी चीज़, अब आपको क्या वो चीज़ जाननी है जिसके आपके, जिससे कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस आ सके एग्ज़ाम हॉल में जाने से पहले। यदि आप जानने में इंटरेस्ट रखते हैं और आपको वाकई में जाननी है और यदि आप उस पर चलना चाहते हैं तो फिर आप मुझे ज़रूर बताइए। मैं तो केवल एक महीना पहले चली, क्योंकि मुझे जानकारी एक महीना पहले चली, पर मैं ये चाहती हूँ कि आप आज से चलें और अभी से चलें। और अगर अभी से चलते हैं ना तो आप पेपर फोड़ के आएंगे, इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। और ऐसी चीज़ें कोई नहीं बताएगा, ये आप भी बहुत अच्छे से जानते हैं। ये वही बताएगा जिसने खुद पीड़ाओं को झेला है, जो खुद स्ट्रगल करके निकला है, या जिसे पता है, जिसे पैसों की कीमत पता है, जिसे आटे दाल का भाव मालूम है और जिसने बहुत संघर्ष किया है और जो खुद ये चाहता है कि कोई भी व्यक्ति, स्टूडेंट उसकी तरह परेशान ना हो। क्योंकि मुझे पता है कि जब गाइड करने वाला नहीं होता है तो फिर मन की दशा क्या होती है। मुझे ये पता है कि जब आपको ताने मारने वाले होते हैं तो मन की दशा क्या होती है। मुझे ये भी पता है कि जब कोई आपका साथ ना दे तो आपकी दशा क्या होती है। और मुझे ये भी पता है कि घर से बाहर निकलने के बाद जब दस नज़रें आपकी तरफ लगी होती है और आप नज़र नीची करके निकलते हैं तो उस वक्त आपके मन की दशा क्या होती है। इसीलिए मैं नहीं चाहती कि जिसके अंदर जुझारू इच्छा है और जो वास्तव में दिल से लगा पड़ा है कि मुझे तो इस बार एक सीट लेनी ही है, लेना ही है, चाहे कुछ भी हो जाए, तो वो तो इस पर चल भी लेगा और उसी के लिए होगा मेरा वो वीडियो। बाकी अपना टाइम ख़राब ना करें। बाकी आपके पास दुनिया भर के एप्लीकेशंस है, दुनिया भर का मैटर है, दुनिया भर के सोर्सेज है, दुनिया भर का बाज़ार है। आप वहाँ जाइए, हर साल आरपीएससी पे आरपीएससी दीजिए और जिस जब तक आपको समझदारी नहीं आएगी आप देते रहेंगे। पर जब आपको ये पता चल जाएगा कि यदि मैं ढंग से नहीं पढ़ा या नहीं पढ़ी और तरीके से नहीं चली तो हर साल की आएगी, हर साल की निकलेगी। पर जिसको ये पता है कि मुझे तो करना ही करना है, तो बस वही उस वीडियो को सुने और उस वीडियो को फॉलो करें। यही मैं आपसे कहूँगी। तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए कि कॉन्फिडेंस कैसे आएगा। अगर आपको ये जानने की इच्छा है कि नहीं है तो हमें आपके ऊपर ही डिपेंड है। और दूसरी बात, वीडियो को लाइक बिल्कुल भी नहीं करते हैं आप, ये मुझे बहुत गंदा लगता है। इतना कहने के बाद भी मैंने ऐसे स्टूडेंट्स नहीं देखे कि जो सारा मैटर ले रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, है ना, लेकिन एक लाइक नहीं कर सकते हैं, तो फिर आप क्या कर सकते हैं? जब एक लाइक आपसे नहीं हो रहा है, जब आपकी श्रद्धा नहीं है इस विद्या के प्रति, इस मैटर के प्रति, और जो आपको समय दान कर रहा है उसके प्रति, तो फिर आप ज़िंदगी में और क्या करेंगे? लाइक से ना तो मुझे कुछ मिल रहा है ना आपको कुछ मिल रहा है, ठीक है। सिर्फ एक मोटिवेशन है जो मुझे हर दिन आपके सामने आने को प्रेरित करता है। तो लाइक करके ही जाएं ताकि अगला वीडियो मैं एक उत्साह से बना सकूं, मेरे अंदर भरपूर उत्साह का संचार रहे। हरे कृष्णा, राधे राधे।